इस मूवी को जब मैं देखने गया था तो मैंने मतलब देखने से पहले एक विश मांगी थी कि काश मुझे ये वाला एक्टर देखने को मिल जाए। मतलब अभी मैं बहुत ज्यादा खुश हूं, अपनी एक्साइटमेंट को मैंने मतलब दबा के रख रखा है कि धीरे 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 आपके सामने लेकर आऊंगा। और जो मैंने विश मांगी थी वो सच में वो पूरी हुई। आज के इस वीडियो में बात करेंगे spider-man no way home movie के बारे में। और तकरीबन ये मूवी जो है वो ढाई घंटे के आसपास है। अब देखो यार, भले ही इस मूवी को लेकर एमसीयू का नाम बहुत ज्यादा हाईलाइट हो रहा हो कि एमसीयू की मूवी, एमसीयू की, लेकिन जितना हाथ एमसीयू है उतना ही हाथ सोनी का है, यानी बराबर है भाई साहब। सोनी ने पूरा योगदान दिया है इस मूवी को बनाने में। तो ऐसे मतलब ये मत बोल देना कि पूरी की पूरी मार्वल वालों की है, नहीं, ये गलत गलत बात हो जाएगी। अब देखो यार, बहुत सारी मूवीज मैं जब देखता हूं तो उसमें कुछ मूवीज या फिर थोड़ी सी ज्यादा मेजोरिटी में ऐसी मूवीज होती हैं जिनके अंदर मैं क्या बात करूं कुछ समझ में नहीं आता। मतलब कि इतना कुछ उसमें बात करने को नहीं होता कि यार ये वाला चीज बोल दूं या फिर ये वाली बताऊं या ना बताऊं या बताऊं क्या, मतलब कंफ्यूजन होती है, उनके अंदर बताने को कुछ नहीं मिलता। लेकिन ये वाली जो मूवी है भाई साहब, मैं चार पेज भर चुका हूं यार, मतलब लिखते लिखते जैसे ही जब इस मूवी को देखकर आया लिखना स्टार्ट किया और मेरा पेन रुकने का नाम नहीं ले रहा था। इतना कुछ है यार इसमें बताने को, इतना कुछ सस्पेंस इस मूवी में दिखाया गया है। <laughs> अब देखो यार, एक वार्निंग मैं एक छोटी सी आप लोगों को यहां देना चाहूंगा कि अगर आप लोग स्पॉइलर नहीं चाहते हो तो इस, इस वीडियो को यहीं पर स्टॉप कर देना और जाकर मूवी देख लो, बेस्ट चीज है। मतलब अब कुछ एक नाम आने वाले हैं जो एक स्पॉइलर है आप लोगों के लिए। खैर अगर आपने आईएमडीबी के ऊपर इसको चेक किया होगा तो वहां पर आप लोगों को पता चल जाएगा इसके अंदर स्पॉइलर क्या होने वाला है, वो जो नाम है वो, मतलब मैं यहां पर स्पॉइलर ये नहीं बताऊंगा कि एंडिंग में क्या हुआ या फिर इसकी कहानी कैसे चली है, नहीं, वो बिल्कुल भी नहीं, वो आप जाकर देखोगे तभी पता चलेगा। लेकिन कुछ एक एक्टर हैं, कुछ करेक्टर हैं, उनको मुझे मतलब उनके बारे में बात की मैंने तो मैं रह ही नहीं सकता। तो पहले ही मैं आप लोगों को बता देता हूं कि अगर आप लोग मतलब नहीं जानना चाहते, कुछ भी नहीं जानना चाहते, तो वीडियो को यहीं स्टॉप कर दो यार। सच में मुझे कोई बुरा नहीं लगेगा इस चीज को कि आप वीडियो देखकर आप अपनी एक इच्छा होती है इंसान की, अपनी एक एक्साइटमेंट, अपना एक सरप्राइज होता है, उसको कंप्लीट करना चाहता है, तो जाकर पहले वो देख लो यार, मुझे बिल्कुल उसमें बुरा ही नहीं लगेगा। वैसे भी सौ सौ तो व्यू बहुत ज्यादा बोल रहा हूं, चालीस पचास व्यू आते हैं, उसमें क्या बुरा लगना है यार। अब देखो यार, इस मूवी का जब मैंने ट्रेलर देखा तो इसके अंदर जैसे दिखाया गया कि भाई Spider-Man की असलियत लोगों को पता चल जाती है। अब वो इतना ज्यादा परेशान है कि लोग उसके घर पे जा पहुंचे हैं, उसके फ्रेंड्स को परेशान कर रहे हैं। यहां पर फिर वो Doctor Strange के पास जाता है कि देखो भैया बाबा हमारी ना दिक्कत हो गई है, तो जाकर मतलब ये जो नूब Spider-Man है कहता है कि हमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है, कृपया करके हमारी पहचान जो वो लोगों के दिमाग से मिटा दीजिए कि मैं कौन हूं। अब Doctor Strange भी पता नहीं कौन सा नशा फूंक के बैठा था, वो गलत मतलब टोना टोटका अलग ही कर देता है, गलत ही मंत्र फूंक देता है, जिससे मल्टी यूनिवर्स का एक कॉन्सेप्ट हमारे सामने आता है। और सच कहूं बहुत खूबसूरती वाला मल्टी यूनिवर्स हमारे सामने आता है, इतना बढ़िया कनेक्ट करके इसमें दिखाया गया है, बहुत अच्छा लगा। देखो यार, मैं नूब Spider-Man इसलिए कहता हूं क्योंकि जितनी भी जो जब से ये Spider-Man मार्वल वालों के जो ये अवेंजर्स में जब भी आना स्टार्ट हुआ, सिविल वॉर में जब हुआ था, कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर जब ये मूवी आई थी, जहां पर Tom Holland as a Spiderman हमें दिखाए जाते हैं, उसके बाद जैसे Spiderman Homecoming, Spiderman far from home, ये जो मूवी आई थी उसमें इतना ज्यादा मैं कनेक्ट नहीं हो पाया था इस मूवी से। सच कहूं यार, जितनी मैंने पुरानी मूवी देखी हुई थी 2003 वाली, टोबी मैगुइर वाली जो मूवी थी, उसमें मैं बहुत ज्यादा कनेक्ट था उन मूवी से, इमोशनली कनेक्ट था। फाइटिंग सीक्वेंस जब उसमें चलते थे उसमें इमोशनल इमोशंस आ जाते थे यार। लेकिन जब ये मूवीज आनी स्टार्ट हुई, जो एवेंजर के अंदर जब Spider-Man देखने को मिला या फिर जब अलग से अलग अकेला Spider-Man की मूवी बनाई गई, तो उसमें Spider-Man का प्रभुत्व उतना नहीं रहा, बाकायदा अलग कैरेक्टर को ज्यादा प्रेफरेंस दी जाती थी। Spider-Man का एक जो पहचान, जो एक टीनेज मूवी, टीनेजर जो हमने मूवी देखी थी 2003 वाली, वो खत्म हो जाती है यहाँ पर, वो देखने को नहीं मिलती, इसलिए इससे कनेक्ट नहीं हुआ। सच कह रहा हूं यार, शायद आप हो सकते हैं, लेकिन मेरा ऐसा था कि मैं तो बिल्कुल भी नहीं हुआ। ठीक था, देखने में सही था, एक्शन चल रहे थे, लेकिन 2003 वाले की जो Spider-Man की जो मूवी है भाई साहब, वो तो अभी भी दिल में, दिल इस साइड, इस साइड बसी हुई है, मतलब बहुत ज्यादा उसके साथ यादें जुड़ी हुई हैं। 2003 में Spider-Man मतलब 1 का आना और 2007 में Spider-Man 3 का आना, आ, उसके बाद मूवी का दिखाया ही नहीं जाना, मतलब टोबी मैगवायर अब Spider-Man नहीं आएंगे एज, मतलब उस वक्त जब ये चीजें मैंने पढ़ी सुनी तो बहुत ज्यादा बुरा लगा यार, ऐसे कैसे यार तुमने बंद कर दिया यार। हाँ, वो एक अलग है कि मेकर्स ने कुछ अलग आइडिया सोचे कि हाँ अब एक नया Spider-Man लेके आते हैं, वो अमेजिंग Spider-Man लेके दो मूवीज अलग लेके आते हैं। हाँ, फिर जो वो अमेजिंग Spider-Man 3 के ऊपर भी वर्क चल रहा था, लेकिन नॉर्थ कोरिया वालों ने सोनी के डेटा सेंटर पे हमला बोल दिया, यानी हैक कर लिया, उनकी काफी सारी इंफॉर्मेशन लीक कर दी, जिसके चलते भैया उनको अमेजिंग Spider-Man 3 का भैया वहीं पर चीजों को रोकना पड़ा। और फिर यहां पर हमें ये सिविल वॉर के अंदर जाके Tom Holland एज Spider-Man हमें नजर आते हैं। और जैसा मैंने कहा यार, वहां पर मूवी से हम बहुत, मैं तो, मेरा तो मैं अपना पर्सनल ओपिनियन बता रहा हूं कि यार उसके बाद मैं इतना कनेक्ट हुआ ही नहीं Spider-Man से, जो यादें जो, जो जुड़ी हुई थी अभी भी मैं कुछ ना कुछ उनमें से ढूंढ रहा था कि काश यार वो इमोशनल टच हमें वो मिल जाए, लेकिन वो नहीं मिल पा रहा था। लेकिन spider-man no way home जैसी मूवी आती है और उसके अंदर टोबी मैगवायर का एंट्री जब दिखाया जाता है, भाई साहब किलकारियों से पूरा हॉल गूंज उठता है यार। खुद मैं किलकारी मार रहा हूं यार, ये नहीं सोचा था मैंने, मतलब एक विश की थी मैंने, जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा एक विश की थी मैंने कि यार काश ये वाला एक्टर देखने को मिले, दोनों ही मतलब खैर छोड़ो वो ज्यादा हो जाएगा, लेकिन टोबी मैगवायर जब सामने आते हैं भाई साहब, उनकी जो बात करने का अंदाज है, जो उनकी परफॉर्मेंस है, भले ही जो Spider-Man पुराने वाले हैं या फिर हम कहें कि कौन थे, Green Goblin, Green Goblin, Doctor Octopus, Sandman, इनकी जब एंट्री होती है ना यार, दिल गदगद हो जाता है यार। उनको पुरानी जब यादें ताजा हो जाती हैं 2003 वाली, वो सारी चीजें सामने आने लग जाती हैं। 2007 में जो Spider-Man 3 जो देखी थी, वो तीनों विलन के साथ Spider-Man लड़ रहा है, वो मतलब जैसे यार क्या कुछ शब्द नहीं मिल पा रहा है मेरे को एकदम अपनी फीलिंग्स, अपनी भावनाओं को बताने के लिए। यार क्या परफेक्ट मूवी थी यार वो, आज तक ढूंढ रहा हूं उसके लिए Spider-Man 4 वो मूवी आ जाए, लेकिन अब वो नहीं आने वाली है। खैर अब जैसा ये मूवी दिखाई गई है तो उम्मीदें तो बढ़ती हैं यार कि हाँ इसमें ये चीजें दिखाई गई हैं, बहुत अच्छा लगा। और मल्टी यूनिवर्स का जैसे इन्होंने कॉन्सेप्ट जो दिखाया है ना, सच में बहुत अच्छा, बहुत ज्यादा सुंदर है, बहुत अच्छी डायरेक्शन की गई है, बढ़िया स्टोरी लिखी गई है इसके अंदर। हर मूवी देखी है मैंने Spider-Man की 2003 से लेकर जैसी भी अमेजिंग Spider-Man आती है और ये अवेंजर के साथ Spider-Man हमें as a Tom Holland as a Spiderman जब हम दिखने स्टार्ट होते हैं, मतलब हर मूवी देखी यार मैं, बहुत ज्यादा मुझे पसंद आई है। पुरानी वाली, सिर्फ पुरानी वाली मूवीज, उसका तो यार मैं बहुत बड़ा दीवाना हूँ। और चमक देख रहे हो, चमक तो नहीं आ रही होगी लेकिन स्माइल तो देख रहे हो, बहुत मतलब बहुत ज्यादा खुश हूं मैं इस मूवी को देखकर। मुझे बेस्ट मूवी लगी है, मार्वल की बेस्ट मूवी लगी है ये। देखो मार्वल ने जब मूवी निकालनी स्टार्ट की थी अपनी एंड गेम के बाद, देखो एंड गेम काफी बढ़िया मूवी थी और एंड गेम से जितनी भी पहले मूवीज आ रही थी सारी एकदम अच्छी मूवीज आ रही थी, लेकिन एंड गेम के बाद पता नहीं इनका क्या हुआ, ये मूवीज इतनी ज्यादा उसके अंदर हम कनेक्ट नहीं हो पाते, वो स्टोरी इतनी अच्छी नहीं लग पाती। वंडा विजन की तो मैंने आज तक कंप्लीट ही नहीं की। होकाई करके एक सीरीज चल रही है, उसके अभी तक 2 एपिसोड ही मैंने देखे हैं क्योंकि मैं उससे इतना ज्यादा मतलब प्रभावित नहीं हुआ। हाँ ठीक है, लोकी जो सीरीज थी वो ठीक ठाक थी, मल्टी यूनिवर्स का कॉन्सेप्ट था, लेकिन वो इतना ज्यादा प्रभावशाली नहीं था एंड गेम के तरीके से, यानी एंड गेम की मूवी को टक्कर दे पाए बिल्कुल भी नहीं। लेकिन spider-Man no way home, भाई साहब ये एंड गेम को टक्कर नहीं, उसके इक्वल है, एकदम इक्वल। इतनी जबरदस्त इन्होंने डायरेक्शन, मैंने कहा ना यार क्या कहानी है, क्या कॉमेडी इन्होंने इसमें करी है, क्या एक्शन इन्होंने के अंदर इसमें दिखाए हैं, क्या हमें पुरानी यादों से इन्होंने जोड़ा है, बहुत कुछ यार। देखो मेरे पास इतना कुछ है बताने को, मतलब ये वीडियो इतनी ज्यादा लेंथी हो जाएगी, मतलब मैं अपने रिव्यू कर रहा हूं या अपनी एक्साइटमेंट बता रहा हूं, कुछ नहीं बता रहा। सच कहूं Tobey Maguire की जब मैंने परफॉर्मेंस इस मूवी के अंदर देखी यार, एक्साइटमेंट लेवल बहुत ज्यादा था, बहुत ज्यादा, मतलब खुशी बहुत ज्यादा। कोई भी हो पुरानी मूवी वाले खासकर एक्टर जिनकी मतलब कि डॉक्टर ऑक्टोपस Alfred Molina जिनका नाम है, आ, मैंने शायद उनका नाम सही से लिया हो, Alfred Molina करके है, ग्रीन गोब्लिन जिसको प्ले किया है Willem Dafoe ने, <laughs> मैंने नाम अभी पढ़ा है, मतलब मुझे नाम याद नहीं हो रहा था, Willem Dafoe ने, ये सारे ने सबके सब ने बहुत सुंदर, हर एक कलाकार ने बहुत बढ़िया दिया है। लेकिन जब इनको पुराने वालों को देखा ना यार, मेरे लिए तो बहुत अच्छा था। मैं एक जो चाह रहा था कि यार 2007 के बाद जब मूवी Spider-Man 3 नहीं देखी, उसके मतलब 3 के बाद और कुछ नहीं देखा, बीच में ही उनको अलविदा कहना पड़ा, कुछ भी नहीं, लेकिन एक बार फिर से इनको देखकर बहुत अच्छा लगा यार। और इन्हीं की वजह से, इनके वजह से ही जो थिएटर था वो किलकारियों से गूंज रहा था। हर एक पल आप कोई भी चीज मिस नहीं करना चाहोगे, इतनी बढ़िया फाइटिंग है, कोई भी चीज मिस नहीं करोगे। और कॉमेडी जिस तरीके से इसके अंदर दिखाई गई है वो भी एकदम बढ़िया है। आप मतलब अपनी पलकें नहीं झपकाना चाहोगे यार, इतनी बढ़िया है। अब इसके अंदर जैसे मल्टी यूनिवर्स वाला कॉन्सेप्ट है, इसके अंदर एक नहीं दो Spider-Man या इससे भी ज्यादा Spider-Man आपको दिखेंगे, लेकिन सबसे बेस्ट आप लोगों को Tobey Maguire Spider-Man ही पसंद आने वाले हैं। भाई साहब जो उन्होंने एक्टिंग की है, जो उनका आप मतलब एज Spider-Man जैसे उन्होंने बात करते हैं, हमें वही वॉइस हमें सुनाई देती है जो हमने पुरानी मूवीज में देखी हुई है, वही की वही मूवीज है, मतलब वॉइस है same to same Octopus, Doctor Octopus की, same to same Green Goblin की। क्या जबरदस्त परफॉर्मेंस है यार, मतलब मैं थक नहीं रहा हूं उनके बारे में तारीफ करते करते। बहुत बढ़िया है, बहुत सुंदर है, एक तरीके की मतलब मतलब शब्द नहीं मिल रहे हैं यार मुझे। तो हर एक चीज में आप लोगों को मूवी भरपूर एंटरटेनमेंट देने वाली है। भले ही आप सस्पेंस की बात कर लो, भले ही आप एक्शन की बात कर लो, भले ही आप कॉमेडी की बात कर लो, भले ही आप ट्विस्ट, कुछ भी कहानी, कुछ भी डायरेक्शन, हर चीज बेस्ट है। तो भाई साहब मेरी तरफ से इस मूवी को 10 आउट ऑफ 10। आप लोगों ने मूवी देखी तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी। और हाँ भाई, हिंदी डबिंग बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है, मेरे को कहीं पर भी कुछ भी कमी नहीं लगी मूवी में, कहीं पर भी कोई कमी नहीं है। आ, पहली बार मैं मतलब Spider-Man, नूब Spider-Man कहता हूं मैं, क्योंकि मैं इससे आज तक कनेक्ट नहीं हूं। पहली बार मुझे ये नूब Spider-Man की मूवी काफी पसंद आई है, काफी क्या बहुत ज्यादा मूवी पसंद आई है, जस्ट बिकॉज ऑफ भाई साहब मैंने वो 2003 वाले Spider-Man को देखा है, बस उनकी वजह से। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। और अपने अपना अपना मतलब क्या कहते हैं यार, मैं भूल क्यों जाता हूँ, हाँ अपना एक्सपीरियंस शेयर जरूर कर देना। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।